नमस्कार, मैं हूं Atal Shukla. सीधी बात खास मुलाकात में आज हम आपको रूबरू कराते हैं सीधी जिले के जोरौधा गांव के निवासी पंडित सच्चिदानंद द्विवेदी जी से। अगर हम सच्चिदानंद द्विवेदी जी की बात करें, उनके पृष्ठभूमि की बात करें, तो इन्होंने माँ कामाख्या धाम में रहकर लगातार तीन वर्ष दस महाविद्याओं की साधना की है और दस महाविद्याओं की साधना करके आज पूरी तरह से पारंगत हो गए हैं और लोगों की सेवा अपने साधना के माध्यम से करते हैं। तो सबसे पहले MP LIVE NEWS में आपका स्वागत है सच्चिदानंद द्विवेदी जी।
बहुत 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 धन्यवाद आपको आदरणीय शुक्ला जी, आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद कि हम जैसे छोटे व्यक्ति को आप अपने चैनल के माध्यम से दिखा रहे हैं। ये सब माँ जगत जननी कामाख्या की कृपा थी कि 2008 में हमारे बाबा जी का स्वर्गवास हुआ। मेरी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब थी और हमारे जीजा जी पुरोहित कर्म कर्मकांड में अच्छा पारंगत विद्याओं में थे। वो सीधी ज़िले के ही तिगबा ग्राम के हैं, रामदरस शास्त्री जी। तो वो महर्षि महाविद्या में ज्योतिष की पाठशाला चलाते थे, पढ़ाते थे, वहाँ शिक्षक थे। उन्होंने मुझे यहाँ से लेके गए ग्रेटर नोएडा। ग्रेटर नोएडा में उनका ज्योतिष केंद्र था और वो ज्योतिष की विद्या की अच्छे अनुभवी ब्राह्मणों में से थे। एनसीआर में उनका काफ़ी नाम था उधर। उन्होंने मुझे फिर अपने गुरुदेव से मिलाया जो आसाम कामाख्या के हैं, गुवाहाटी में उनका निवास था, कामाख्या शक्तिपीठ। तो उन्होंने मुझे वहाँ भेज दिया और मैं तीन साल माँ की सेवा किया। माँ की सेवा की कृपा हमारे ऊपर प्राप्त हुई, जिससे आज माँ की कृपा है कि हमारे हमारे जीवन की सारी परेशानी माँ के ही कारण दूर हुई। और कर्मकांड के माध्यम से लोगों को मैं ये बताने का हमेशा प्रयास करता रहता हूँ कि आप सदमार्ग में चलें, पुरोहित कर्म से जुड़ें। लोग पुरोहित कर्म को गलत मानने लगे थे, ब्राह्मण समाज के ही लोग पंडिताई करना नहीं चाहते थे। तो लोगों को मैं समझाता रहता हूँ कि आप लोग पंडिताई एक अच्छा मार्ग है और इससे सनातन का कल्याण होता है, सनातन मजबूत होता है और हिंदू धर्म अगर सनातन मजबूत होगा तो हिंदू धर्म मजबूत होगा। और उससे सर्वप्रथम ब्राह्मण ही एक ऐसा समाज का रक्षक है जो समस्त सनातन और समस्त हिंदू को एकत्रित करने की क्षमता रखता है, क्योंकि ब्राह्मण के पास सर्वगुण विदित ब्राह्मण होता है और ब्राह्मण ही वेद का अध्ययन कर सकता है। इसी कारण से जो है माननीय शुक्ला जी हम पुरोहित कर्म की तरफ गए और माँ की भक्ति आराधना आज भी मैं ग्रेटर नोएडा छोड़ दिया। और आदरणीय जीजा जी का हमारे बहुत बड़ा प्रेम था हमारे ऊपर कि उन्होंने मुझे, मैं छोटा था उस समय और मेरे पास कोई साधन नहीं था जीविकोपार्जन के लिए, गृहस्थ से जुड़े हुए हैं, बाल बच्चे हैं, तो उनके जीविकोपार्जन के लिए मैंने पुरोहित कर्म कर्म कांड ही चुना।
ये बताइए, दस महाविद्याएं आपने सीखी, साधना की और माँ का प्रसाद भी मिला आपको, और आज पूरी तरह से आप दस महाविद्याओं की साधना करके पूरी तरह से पारंगत हो गए।
जी। जी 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 जी।
तो लोगों की सेवा, जैसे कोई कष्ट में है तो किस तरह से करते हैं आप, और दस महाविद्याओं में क्या-क्या आता है, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताएं।
जी। देखिए, दस महाविद्याएं ये तंत्र संबंधित विद्याएं हैं।
जी।
इसमें वशीकरण हो गया, मारण हो गया, उच्चाटन हो गया, और काली महाविद्या हो गई, धूमावती महाविद्या हो गई, छिन्न माता हो गई, चिंतपूर्णी हो गई, और ये इन सब विद्याओं में क्या है कि लोगों का कल्याण पाठ और मंत्र के माध्यम से किया जाता है। जैसे मान के चलें कि आप बीमार हैं, तो ऐसा होता है कि बीमार हैं तो दुर्गा सप्तशती का आप अपने घर में आयोजन कर दिए कि इनके स्वस्थ लाभ शीघ्राति शीघ्र हो।
हम्म। हम्म।
उसमें ऐसे ऐसे मंत्र दिए गए हैं कि उसका अगर जाप और हवन किया जाए तो शीघ्र व्यक्ति स्वस्थ हो जाता है। जिस तरीके से महामृत्युंजय मंत्र उदाहरण है कि मंत्र हमेशा सजीव होता है, करने वाले व्यक्ति पर डिपेंड होता है कि करने वाला व्यक्ति कितनी शुद्धता से कर रहा है, कितनी पवित्रता से कर रहा है उस मंत्र को।
जी।
अगर इस तरीके से वो शुद्धता के साथ बैठकर सही अनुष्ठान किया जाए तो व्यक्ति के जीवन में कभी ना तो अकाल मृत्यु होती और धन पुत्र आदि से वो हमेशा सुशोभित रहता है और कभी जीवन में उसके कष्ट नाम का तिनका नहीं आता है।
नहीं।
इन विद्याओं के प्रभाव के कारण समस्त ग्रह सब समूल नष्ट हो जाते हैं।
जी। जी।
इन ग्रहों का इतना प्रभाव नहीं होता, क्योंकि ये सप्तशती जगत जननी राजराजेश्वरी जो भगवती होती है, ये सारे ब्रह्मांड की सबसे अपार शक्तियों में से है।
जी।
मतलब जब ये सृष्टि नहीं थी तब ये जगत जननी सृष्टि पर थी, और जब सृष्टि नहीं रहेगी तब भर ये जगत जननी सृष्टि पर रहेगी।
जैसा कि आपने बताया कि आप कामाख्या धाम में रहकर दस महाविद्याओं की साधना की, तो दस महाविद्याओं में से एक विद्या तंत्र विद्या भी होती है, तंत्र साधना भी होती है, और इंद्रजाल जिसे कहते हैं, तो उसे भी आपने सीखा होगा, साधना की होगी।
जी। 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 नहीं, इंद्रजाल तो देखिए आता उसी के विधा में है, लेकिन इंद्रजाल करना नहीं चाहिए।
हाँ। जी।
इंद्रजाल की विद्याएं में क्या होता है कि ये लॉन्ग टाइम में जब व्यक्ति उसका परिपूर्ण पाठ पूजन नहीं कर पाता तो नुकसान करती हैं, क्योंकि तंत्र विद्या का नुकसान भी काफ़ी देखने को मिलता है। अगर उसको हम सदुपयोग न कर पाए उस मंत्रों का, तो अपना उससे नुकसान होता है और गृहस्थ में रहकर सदुपयोग नहीं किया जा सकता।
जी।
कहीं ना कहीं जिस समय व्यक्ति अनुष्ठान करता है, जैसे बंगलामुखी का अनुष्ठान हो गया, तो बगलामुखी का अनुष्ठान आप देखेंगे कि रात बारह बजे से शुरू होता है और हल्दी के पत्ते में बैठना पड़ता है, हल्दी की गांठ की माला होती है, पीले वस्त्र होते हैं, और उसमें हर तरीके की शुद्धता जब तक आप अनुष्ठान करेंगे तो हमेशा ये रात बारह बजे से ही शुरू होता है। सात दिन का अनुष्ठान होता है, नौ दिन का होता है, इक्कीस दिन का होता है, इक्यावन दिन का। जैसे मान के चलें कि दुर्गा सप्तशती हो गया, फिर सतचंडी हो गया, फिर महाचंडी हो गया, इस तरीके से इसकी विधाएं होती हैं। सब है अंतर्गत एक ही।
महाइंद्रजाल भी उसी अंतर्गत आता है, लेकिन इस विद्याओं को करने वाले ब्राह्मण बहुत कम अब रह चुके हैं। अपने बिंध में तो बहुत ही कम है, हम लोगों के बस का नहीं है ये, परंतु माँ भगवती की आराधना करने का प्रयास करते हैं और उससे लोगों का कल्याण भी होता है।
तो मेरा प्रश्न एक ये है कि आप जैसे लोग कम ही हैं ज़िले में और लोगों को जानकारी नहीं है, तो कब से आप सीधी ज़िले में हैं और अगर कोई जप अनुष्ठान कराना चाहे तो उसके बारे में आप बताएँ कि कहाँ मिलेंगे, कब उपलब्ध होंगे, क्या है संपर्क सूत्र?
जी जी, मेरा सीधी शहर से पूरब दो तीन किलोमीटर जुरौंधा में जन्म स्थान है और मैं 2021 तक ग्रेटर नोएडा में ही रहा।
जी।
2008 से लेकर के बाहर ही रह गया।
जी।
पंडिताई कर्म हम बाहर ही सीखे, क्योंकि हमारे पिताजी भी पंडिताई करते हैं अभी भी वर्तमान में। बाबा जी भी हमारे प्रकांड विद्वान थे और महाराज गोपाल दास जी के यहाँ सेवा दिए, पंद्रह बीस साल रहकर राम जी की पूजा किए। तो हमारा घराना ही पुरोहित कर्म से जुड़ा था और आज भी पिताजी हमारे ज्योतिष जानते हैं और काफ़ी समस्त पुराणों के ज्ञाता भी हैं। और हमारे घर में अठारह पुराण, चारों वेद, छः शास्त्र ये सब रखे हुए हैं। हमारे पूज्य बाबा जी की देन है। बाबा जी हमारे जो थे तो आ, हमारी दादी इस पार हो गई थी, हमारे पिताजी छः माह के थे तब। तो बाबा जी फिर गृहस्थ जीवन को त्याग कर वही अपने बालक को पाले। इसके बाद महाराज गोपाल दास की शरण में आ गए। तभी से हम लोगों का रुझान था कि हम धर्म के ही मार्ग पर चलेंगे।
जी।
और बीच में कुछ हमारी आर्थिक स्थिति कमज़ोर हुई, चूँकि पिताजी भी हमारे किसान और पंडिताई और पंडिताई में उतना जीविकोपार्जन का परिवार चलाना मुश्किल पड़ जाता था। तो जब उनका देहांत तो हो गया तो हमारे पूज्य जीजा जी जो हैं बहनोई साहब, वो हमें फिर यहाँ से ग्रेटर नोएडा लेके गए और उन्हीं के कृपा के कारण मैं बिल्कुल यहाँ हैं।
आज यहाँ हैं।
और जो भी कर्मकांड या विधि अनुष्ठान जानते हैं तो कहीं न कहीं सारा श्रेय हमारे आदरणीय बहनोई साहब को जाता है और अपने पूर्वजों का पुण्य प्रताप है, क्योंकि हमारे घर में हमेशा धर्म के ही कार्य होते रहते हैं।
होते रहते।
आज से नहीं, हमारे बाबा जी के ज़माने से बहुत पुराना मंदिर हमारे घर में और यज्ञ अनुष्ठान साल छः महीने में दुर्गा सप्तशती, महामृत्युंजय जाप और हाँ ये सब होते रहते थे।
ये सब।
उसी का असर हमारे जीवन में ही पड़ा कि हम भी इस मार्ग को छोड़े नहीं।
चूँकि
परंतु ये ज़रूर है कि आजकल के ब्राह्मण इससे कट रहे हैं।
कट
मेरा सिर्फ एक ही ब्राह्मण समाज से निवेदन है कि अपने इस मार्ग को न छोड़े नहीं, ब्राह्मण समाज आए दिन धिक्कारेगा, आने वाली पीढ़ी धिक्कारेगी, क्योंकि हमारी ये विरासत है।
विरासत।
इस विरासत को हमें संभाल के रखना चाहिए, तभी ब्राह्मण का सम्मान हो पाएगा।
सही कह रहे हैं आप और आपकी बात से मैं भी सहमत हूँ।
जी।
हर व्यक्ति जो जिस क्षेत्र में होता है, चाहे राजनीति में हो चाहे धर्म के क्षेत्र में हो, और आपने चूँकि धर्म का रास्ता चुना है तो धर्म के क्षेत्र में आप कुछ करना चाहते होंगे, बड़ा करना चाहते होंगे।
जी। जी।
हर व्यक्ति की एक महत्वाकांक्षा होती है, तो आपकी भी खुद की होगी। तो आप धार्मिक क्षेत्र में क्या नवाचार करना चाहते हैं? जैसा आपने कहा कि हर ब्राह्मण को कर्मकांड से जुड़ना चाहिए और कर्मकांड सीखना चाहिए और अपने जीवन में उसका अनुपालन करना चाहिए, तो आपकी क्या है? कुछ आप लीक से हट के करना चाहते हैं, एक मैसेज समाज को देना चाहते हैं, कर्मकांड को एक नई दिशा देना चाहते हैं?
मैं ये ब्राह्मण समाज से निवेदन करना चाहता हूँ कि ब्राह्मण प्रतिदिन गायत्री का जाप करे, प्रातःकालीन स्नान बंधन याद करके जो ब्राह्मण का नित्य कर्म होता है उससे निमित्त होने के बाद गायत्री का जाप करे। और जितने भी ब्राह्मण गरीब ब्राह्मण हैं, कोई ऐसी संस्था यहाँ खोले कि उनके गरीब ब्राह्मणों के बच्चों को कर्मकांड सिखाया जाए और उस कर्मकांड के माध्यम से उनका जीविकोपार्जन चले और अच्छे मार्ग पर। चूँकि आज बिंध में मैं देखता हूँ और सीधी जिला विशेषकर ब्राह्मण समाज नस, नशे की तरफ ज़्यादा जा रहा है और कहीं न कहीं ये ब्राह्मण समाज में कैंसर की तरह समाहित होता जा रहा है। और अगर गरीब ब्राह्मण के बच्चे उस तरफ लिप्त हो जाएंगे तो आए दिन अपनी संस्कृति समाप्त हो जाएगी। इसलिए कोई ऐसी संस्था खुले, मैं जो यहाँ संस्थाएं लोग बनाए हैं जैसे अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा हो गया, उनके माध्यम से भी अनुरोध करूंगा कि अगर कोई ऐसी संस्था कोई ऐसा करें कि उन गरीब ब्राह्मणों का उत्थान हो, यही मन की इच्छा है और लोग कर्मकांड से जुड़े रहें।
जी कट कर दो थोड़ा सा।
जी।
हो रही थी सीधी जिले के प्रतिष्ठित, अगर हम पुरोहित कहें, कर्मकांड को जानने वाले कहें या दस महाविद्याओं की साधना करने वाले साधक कहें, उनसे हमारी बात हो रही थी और कई पहलुओं पर और कई विषयों पर बात हुई। आने वाले समय में हम और कर्मकांड के विषय में और भी विभिन्न पहलुओं पर इनसे बात करके प्रकाश डालेंगे और समाज में परिवर्तन हो, नवाचार हो, खासकर ब्राह्मण समाज में, और कर्मकांड के प्रति हमारे युवाओं का झुकाव हो, इस दिशा पे उनका पुरजोर प्रयास है और हम उम्मीद करते हैं कि भविष्य में वो इस दिशा में सफल होंगे और हम लोग भी उनके साथ कदम से कदम मिला के इस चीज़ का समाज में प्रचार प्रसार करेंगे, चाहे वो मीडिया के माध्यम से हो या अन्य माध्यम हो। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
ठीक, धन्यवाद भाई साहब।